हेलो दोस्तों स्वागत हैप का हमारी यूट्यूब चैनल इफ और इंजिनरिंग में हमारा उदेश आपको दिखाना वो जो सायद आपने पहले कभी न देखा हो आज हम बात करने वाले हैं फुल फॉर्म के बारे में आपने देखा होगा पाइप लाइन में बहुत सारे वर्ड ऐसे होते हैं जो साट फॉर्म में बोले आते हैं और उसका मैं आज आप लोग को फुल फॉर्म बताने वाला हूं राइट अगर कुछ मिस होता है तो आप बता किया S O R T Sum IMPORTANT FOR FORM, आभी देखो हमारा स्क्रीन ओपन हो चुका है, हम आगे है गए एक नये फाइल में देखो पहला पीज है हमारा IMPORTANT FULL FORM of short forms यह IMPORTANT है क्योंकि बहुत सारे लोग pipeline में काम करते हैं यार उनको word तो यूज करते हैं लेकिन उनको फुल फॉर्म भी नहीं पता होता है तो आप लोग समझ सकते हैं कि आधी धूरी जो नॉलेज होती है ना भाई वो पॉईजन की तरह होती है तो चलो ज्यादा देर ना करते हुए हमें स्टार्ट करते हैं तो पहला क्या है और ओडबलू क्या होत है अब दूसरा आता है आर ओउयो राइट ऑफ यूज अब बहुत सारे लोगों का कोश्चन होता है कि आर ओ डबलू और आर अइव होता है तो मैं आपको बता दे रहा कि आ रो डबलू क्या होता है राइट ऑफ वे रैट आप का एक काम करने का जो रास्ता है ना जैसे details वगर डालते हो वो हमेसा flow direction में और ROW की side में डालते हो और ROU का मतलब क्या होता है right of use आपको जो tender मिलता है आपकी company को तो आपके pipe के diameter के recording आपको ROU दिया जाता है कि कि कितने से कितने meter के बीच में आपको काम करना है उसी के दाइरे में रहके ही काम करना है उसके बाहर कहीं न turning point turning point क्या होता है कि आपने देखा होगा आपकी pipeline जाती है माल लो कहीं कहा हो आदिया बीच में उसको खेत की तरफ turn करना है तो वहां पे किसी ने किसी angle का एक band लगा जाता है जिसके दूरू हम line को थोड़ा सा divert कर देता है direction का का काम करता है वह band right तो वह turning point कर लाता है अब आ testing in the sense जब किसी भी part को तोड मरूड के मतलब उसे हानी पहुचाए हानी पहुचाकर या छती पहुचाकर हम जब testing करते हैं तब वह होता है DT क्योंकि starting में जब आपका raw material का जब आपका कहने का मतलब यह है कि आप यह कह सकते हो जब उसकी testing की आती है तो welding मारने के बाद पता ह आता है तो उसको तोड मरूड के सब कुछ करने के बाद उस पर fracture test करते हैं आपका tensile system तो कहना सारी चीए चेक करते हैं तो यह सब destructive testing में आता है NDT क्या होता है non destructive testing non destructive testing in the sense कि पार्ट को बिना तोड़े मरूडे उसकी testing करना non destructive testing के अंदर आता है रइट जैसे आपका RT, UT, VT, MT यह सब चारी चीजह होती है अब आ गया American Welding Society AWS क्या होता है American Welding Society एक तरीके के सोसाइटी होती है इसके अपने specifications है इसके बहुत सारी बहुत सारे parameters हैं इसके अंदर इसके अंदर में रहके आपका सारा काम होता है सारा parameters होता है maximum API American Petroleum Institute right ASME क्या होता है ASME बहुत बहुत बार आप लोगोंने सुना होगा कि जब कोई problem आती है किसी से discuss करो तो लोग बताते हैं कि ASME section 9 में ये चीज़ है ASME section 5 में ये चीज़ है ASME section 8 में ये चीज़ है तो उसी तरीके से ASME का full form क्या होता है American Society of Mechanical Engineers भाई या समझ लोग की जो अमेरिका वालों रहन क्या है ASTM क्या होता है American Society for Testing and Materials क्या बात है वाह अमेरिका वालों आप लोग च्छा गया है American Society for Testing and Materials PSL क्या होता है ये ये बहुत ही important है जब आप report बनाते हैं तो वहां पे आपका pipe का details देखो डालते होंगे API 5L grade X70 X80 PSL 1 और 2 ऐसे कुछ करके डालते होंगे तो ये होता है भाई सब PSL pipe का एक तरिके से grade होता है PSL 1 होता है PSL 2 होता है इसके अंदर बहुत सारे grade होता है product standard level ये standard का label बताता है कि इस product का standard कितना बढ़िया है अब आगे बात करते है full form of welding processes अच्छा ये भाई welding process का full form आ गया चलो ये normal से चीज़े हैं देख लेते हैं जल ये तीनों एक ही process होता है इसको आर्क वेलिंग बोलते हैं sealeded metal arc weld MMAW manual metal arc weld MMA manual metal arc इसको ऐसे बातों बातों में arc welding भी बोला जाता है तो ये तीनों एक ही है एक ही process का नाम है SMAW MMAW और कमाल की बात ये हैं इसमें consumable electrode यूज किया आता है आपको हमेशा याद रखना है consumable electrode यूज क 미국 मैग इसी में आता है right मैग कब होता है मिग कब होता है metal inert gas metal active gas इनर्ट यूज किया रता है तब मीग होता है जब active gas active gas in the sense carbon dioxide CO2 का use किया रता है तब क्या होता है मैग होता है right तो आपको याद रखना है GMAW process किया होता है gas metal arc weld इसमें दो process होते हैं मिग और मैग मैग क्या होता है metal inert gas and second thing is that a mag metal active gas right अगला प्रोसेस दखते हैं GTAW gas tungsten arc weld tungsten से आपको पता चल रहा है कि ये tungsten उगरा कुछ इसमें रहता है हाँ रहता है मैं को आता हूँ ये इसमें non consumable electrode एक तरीके से होता है जो इसमें filler wire अलग से लगाया था राइट टिक welding जो आपका होता है tungsten inert gas ये इस तरीके का प्रोसेस होता है उसमें holder होता है उसमें call it call it के अंदर आपकी tip लगती है ये tungsten की राइट चलो ये प्रोसेस है कभी बात करेंगे इसके बारे में full फुल बात करने वाले हैं अब आगे क्या है आपका है अगला welding प्रोसेस है अब CAW flux code arc weld इसको हम semi welding भी बोलते हैं आपने देखा होगा जिसमें एक continuously wire चलता रहता है wire का वो होता है क्या बोलते हैं आप कह सकते हो कि एक round type का होता है उसमें wire लपेटा गया रहता है उसको fit करते है machine में तो automatically चलता रहता है holder के पास में एक switch होता है उसको जब दबाते हैं तो उसमें wire निकलने लगता है सेमी welding में वुलाता है आप c.a.w. को σममर्जड आक weld सममर्जड आक weld सममर्जड आक weld समर्जड आक weld ऐसे डबलू होता है DC ep DC EN क्या है चलो आगे हम polarity के बारे में क्या है polarity है DC eP क्या होता है बारें डायरेट गरेंट इलेक्टोर्ड पॉजसीव और क्या हूता है Direct Current Electrode Negative इह Polarity होता क्या यह vdo नियुक्त संकु बताता है Polarity के बारे में बहुत कम लोग को पता है लेकिन जिनको नहीं पता है वो जान ले जिनको पता है उनके लिए बहुत अच्छी बात है वो दूसरों को भी बता है जिनको coordinating के फ्लोग मतलब जिस तिसा में फ्लो करता है करें ना उस चीज को डिफाइन करता है DCEP Direct Current Electrode Positive आप देखे होगे जब आपकी welding machine देखा होगा welding machine में एक side में plus लिखा होता है एक side में minus लिखा होता है जब आपका holder plus वाले से add है तब हूँ क्या होता है DCEP Electrode Positive आपका चल रहा है लेकिन जब आपका electrode negative वाले में होता है तब क्यों होता है DCEP Direct Current Electrode Negative तो यह चीज़ होती है और इसमें एक difference मतलब यह एक तरीके से electrode के according होता है कि किसी-किसी electrode में DCEN मारना पड़ता है root होगे रहे DCEP मारना जाता है उसके बाद तो यह सब चीज़ है आप समझेंगे देरे देरे इसके अंदर जाना पड़ेगा उतना time नहीं है भाई ज्यादा time हो जाएगा तो आपके लिए वीडियो बढ़ा हो जाएगा SFA SFA is a very important topic for the electrodes SFA number होता है SFA आपने देखा होगा इसका full home होता है specification for filler metal analysis क्या होता है specification for filler metal analysis समझेंगा है welding करते समय जो हमारा filler metal लगता है उसके बारे में analysis करना यह SFA में आता है भाई और इसमें आपने देखा होगा electrode के बगल में लिखा होता है SFA 5.1 5.5 5.18 5.20 5.205.29 ऐसे करके होता है यह राइट अब उसके आगे देखते हैं क्या है आगे हम यह PWPS proposed welding procedure specifications proposed welding procedure specifications PWPS जैसे किसी चीज़ का prelims नहीं होता है preliminary होता है इसी को proposed बोलता है welding procedure specifications अब आगे आपका WPS welding procedure specifications वो specifications जिसके according आप welding complete करते हो जिसके standard को लेके welder welding मारता है pipe में वो होता है आपका WPS WPS में बहुत सारी चीज़े mention की गई होती है मेरे आपको साइब बताया है WPS 1, WPS 2, WPS 3, 4 जब आप देखोगे तो उसमें पूरा सब mention किया गया रहता है कि आपका weather कैसा होना चाहिए आपका temperature कितना होना interpass temperature कितना होना चाहिए आपका preheat temperature कितना होना चाहिए welding process कौन सा है अब hill मार रहा हो downhill मार रहा हो क्या चीज़े है welding position का है 5G है इस तरीके से उसमें सारी चीज़े mention की होती है और उसी के according ही हमें welding उसी parameter के according ही हमें welding complete कर रहा होता है यही होता है हमारा welding procedure specifications and सबसे most important thing आप यह समझे यह कि WPS side पे जो भी welder मार रहे है उनके पास भी होना जरूरी होता है यह बहुत ही important है लेकिन यहाँ पे ऐसे ही काम होता है आपने दिखा होगा कि WPS welder welder के पास रहता नहीं है लेकिन होना जीए भाई समझे रहो ना जिस भी station पे जो भी welder work कर रहा है उनके पास WPS होना बहुत ही important है क्योंकि उनको पता है कैसे चलेगा क्या चल रहा है कैसे कितने भी क्या मारना है चलो अब आगे बात करते हैं PQR Procedure Qualification Record देखो WPS और PQR यह थोड़ा सा एक ऐसी तरीके का document होता है WPS क्या होता है कि वो site पे भी बहुत ज़्यादा काम आने वाला document होता है लेकिन आपका जो PQR होता है Procedure Qualification Record यह एक तरीके से official document होता है इसका बहुत ज़्यादा काम नहीं होता है site पे site पे सबस्यादा जो काम होने वादी चीज़े हैं वो है WPS राइट WQR क्यों होता है Welter Qualification Record अच्छा जब Welter WQT मारता है तो वहाँ पे QC Engineer का होना बहुत है इंपोर्टेंट है वो हर एक parameter जो बोलते है Essential Variables महत्पूर्ण जो उसमें Variables जो vary करने वाले चीज़े होते हैं आपका हो गया Travel Speed हो गया Current हो गया Voltage हो गया ये सारी चीज़ों को लिखता है कि According to the WPS के According ये उतनी पुरालिटी को लेके उतने Current पे उतने ही Voltage पे जितना WPS में लिखा गया उसके According ये Welding कंप्लीट कर रहा है कि नहीं कर रहा है Travel Speed भी maintain करनी होती है अब आपका आगया उसी का जो Record बनता है उसी क्या होते है WQR Welder Qualification रिकार्ड उसी को हम रिकार्ड कर लेते हैं WQT हाँ ही गया WQT Welder Qualification Test जब Welder Qualification Test के लिए हमेशा नए Welder का Welder Qualification Test होता है तो वो According to the WPS ही Welding मारता है और उसका जो हम पूरा रिकार्ड रखते हैं कि हम पूरा राइड डाउन करते हैं एक डाइरी में लेके कि ये इस तरीके से Welding को मारा है इतने इतने पैरामिटर्स पे ज़्यादा गैप नहीं आना चाहिए उसके पैरामिटर्स में ज़्यादा टोल्रेंस नहीं होना चाहिए उपर नीचे ज़्यादा नहीं होना चाहिए थोड़ा वाला रहेगा तो चलाएगा क्योंकि एक जैक तो कोई नहीं मारता है तो ये एक दूसरे के एक तरीके सा supporting documents होता है राइट चलो Welder qualification test WQT Welder qualification test वही होता है जब किसी Welder को qualify करने के लिए उसको एक test मारना पड़ता है वही होता है Welder qualification test EQT Electrode qualification test हाँ भाई Electrode को भी qualify करवाने के लिए उसका भी test होता है तो वो क्या होता है Electrode quality test होता है TCP वाह क्या बात है TCP Temporary Catholic Protection What is the mean of TCP आप देखे होंगे जब बैक फिलिंग के बाद ये सब काम चलते रहते है TLP हो गया मीडिया क्या बोलते है आपका मारकर लगाना हो गया ये सब सारे काम बैक फिलिंग के साथ साथ चलते रहते है TCP होता है Temporary Catholic Protection मतलब अगर आपकी लाइन और लोरिंग हो गई है सब कोच बैक फिलिंग और कम्प्लीट है ये TCP से लगायाता है कि मान लो कहीं पे कोटिंग और डैमेज है और कॉरूजन होने लगा मिट्टी में तो रहता है कॉरूजन होने लगा जिसको अपनी भाजा में मूर्चा बोलते है मूर्चा पकड़ लिया रस्टी पकड़ लिया जन्म में पकड़ लिया तो धीरे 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 क्या होता है ये एक तरीके से Catholic Protection उसका करता है और TLP Box उसमें देखो उपर एक बॉक्स लगा होता है ठेस्ट lead point ये क्या होता है कि एक तरीके का आप ये कह सकते हो कि उस line के बारे में जो भी अरे यार क्या होते है उसको पर देवाग में नहीं आ रहा है ये तरीके का checking point होता है आप कह सकते हो कि इसके थुम हम चेक करते हैं और मुझे भी ध्यान नहीं आ रहा है CIT क्या होता है Coating Integrated Test Coating Integrated Test कक्या आता है मैक्समा आपने देखा होगा जब HDD क्या आता है HDD उसके बाद जब उसकी Pulling होती है Pulling करने के बाद जब आप Post Gazing होता है Post Hydrotest होता है After that CIT क्या आता है Coating Integrated Test की Pulling करते समय Coating कहीं बाहर तो नहीं निकल गए यह इससे पता किल जाता है CIT करने से अब क्या आ गया यह बहुत ही important topic है Pull forms of Weld Joint Repair जो भी हमारी welding होती है welding complete करने के बाद जब उसका NDT किया आता है NDT in the sense R NDT में बहुत सारे मेरिता होटे है BT के बाद जो defects find out होते है उसका यहां पर full form बताया गया है सबसे पहले कहा है HB, HB क्या होता है hollow bead hollow bead it's a type of porosity लोग बहुत कम जानते हैं इसके बारे में hollow bead की होता है सुना तो होता है नाम लेकिन यह एक porosity का part होता है आपको पता होना चाहिए यह root में आता है maximum hollow bead right air की वज़ा से air gap बनता है वहाँ पर तो वह hollow bead खिलाता है BT क्या होता है burn through burn through क्या होता है भई burn through आता कब है जब welder high temperature पर right high temperature पर welding मार रहा है temperature high है उसका travel speed अगर कम हो गया तो क्या होगा कि electrode वहीं पर घुष आएगा through कर जाएगा आर पार तो वहीं होता है burn through right और burn through आने के chances यह भी होते हैं कि welder अगर नए नए होते हैं तो वह भी burn through बहुत मारते हैं right तो इसके लिए इसके prevention के लिए क्लिए क्या करना है कि हमें current और voltage को अपना maintain करके चलना है और travel speed को भी maintain करके चलना है और भाई welder को दुबारा से बोलना है कि आप ट्रेनिंग करो उसके बाद फिर से बेल्डिंग मारो right IP आ गया भाई incomplete penetration आपने दिखाओ कि root में penetration जो होता है root में ही यह सब सारी actual problem आती है penetrate उसको अच्छे तरीके से करना चाहिए root से कम से कम 2 mm तक बाहर निकलता है बढ़िया से penetrate होना चाहिए तो incomplete penetration आता कैसा है मैं को Scient號 incomplete penetration आएगा तब जब आपका root face बड़ा होगा अगर root face आपका ज़्यादा बड़ा है तब incomplete penetration होने के ज़्यादा chances होता है root face बहुँ ज़दा कम होता है फिर भी होता है लेकिं root face का इसमें सबसे ज़्यादा matter करता है रूट फेस और लो इलेक्ट्रिक करेंट अगर आपने करेंट भी बहुत स्लो खरके मार रहे हो और मलब लो करेंट पर मार रहे हो और रूट फेस अगर ज्यादा है मोटा है तो यह प्रब्लम आपको देखने को मिलेगी कि आपको incomplete penetration मिलेगा access penetration क्या होता है access penetration मुदब ज़्यादा penetrate कर जाना जैसे बोलते हैं लेंस लटक गया joint मारते हो तो welding मारते हैं रूट में नीचे lens type का बन जाता है access penetration मुदब ज़्यादा penetrate हो जाता है ज़्यादा penetration का मतलब क्या है कि अगर आपका root face कम है और यहां पर भी current matter करता है अगर high voltage पर है तो route का penetration ज़्यादा हो जाता है तो access penetration ही कहलाता है LF क्या होता है lack of fusion मोलता है lack of fusion in the sense जो area fuse नहीं होता है वो छूड़ जाता है वही होता है lack of fusion lack of fusion तीन टाइप की होता है ठाई रइट root fusion होता है पहला चीज root से चलते है root fusion होता है दूसरा होता है interpass fusion interrun fusion आप कह सकते हो जब आप वीच में घ्रेडिंग मारते हो interrun मारते रहते हैं तो वहाँ पे अगर gap हो गया या कुछ चीज़ें ऐसी हो जो material वहाँ पे अगर fuse नहीं हो तो वहाँ पे क्या होता है कि वो interrun fusion एक होता है sidewall fusion कभी-कभी क्या होता है middle अच्छे से पकता नहीं है मतलब अच्छे से मेलट नहीं हो पाता है side में तो वहाँ पे space बन जाता है तो क्या होता है sidewall fusion वहाँ पे fuse नहीं होता है GRS क्या होता है GRS होता है grinding re-suit grinding re-suit यह होता है GRS यह भी एक तरीक है गा porosity मान के इसका repair किया आता है CP आ गया cluster porosity and scatter porosity 2 चीए scatter porosity CP हो गया cluster porosity cluster मतलब होता है गुच्छा जहां पे एक गुच्छेदार छोटा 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 hole होता है मालोक एक एक ऐसा आपको position मिला है कैसी जगा मिली जहां पे थोड़ी दूर में लेकिन खूप सारे क्या है hole है right तो क्या होगा cluster porosity में हैगा right SP क्या होता है scatter porosity scatter porosity इतितर बितर थोड़ा इधार उधार उधार आपको hole दिख रहा है तो क्या आता है scatter porosity होता है porosity maximum आता है कि मैं मैं आक होता हूँ आपका electrode अगर बढ़िया नहीं है तब porosity आएगा पहली चीछ दूसरा चीछ अगर ज़्यादा मतलब कहते है ना कि जो interpass temperature होता है अगर interpass temperature अगर आपका ज़्यादा हो गया maximum interpass temperature जो रखना चाहिए 200 रखना चाहिए maximum इससे अदा नहीं होना चाहिए अब इसमें कोई heat करके थोड़ी नमारते रहते हो न तब देखो heat होता है वो आपकी आप इतना कोसिस करो कि अगर ज़्यादा heat होता है तो उसे कुछ दिर के लिए छोड़ दो ठंडा होने के लिए छोड़ दो राइट उसके बाद वेल्डिंग मारो आपका प्री heat temperature कितना होना चाहिए minimum 100 degree Celsius होना चाहिए प्री heat temperature आपका minimum 100 degree Celsius होना चाहिए और interpass temperature maximum 200 degree Celsius होना चाहिए ठीक है तो इसकी वज़़ा से पुरसरीटी आती है और आपको यह बात ध्यान रखना है कि रहा है और थ्यान को स्टूर आप इसलेक्ट्डर रख रहे होना उसको बहुत ही अच्छे तरीके से रखो अछे और उसमें नमी नहीं होने जहीं है क्योंकि उसकी coating का बड़ा प्रभाव पड़ता है जब आप यूज करते हो इलेक्टूट को तो उसका जो coating होता है ना देखो किसी में brown color क्रहता है किसी में white color क्रहता हूँ क्या होता है कि यह contamination से बचाता है जो air pollution होगा रहा होता है से contamination से हो जो melt होता है ना melt material उसको बचाता है राइट लास्ट में आ गया भाई RUC RUC क्या होता है रूट अंडरकट राइट और RC रूट कर्ण केवटी रूट कर्ण केवटी रूट अंडरकट यह सब भी खास करके maximum current की वाज़ से ही आता है तो आपको यह सब चीजे थोड़ी सी ध्यान देनी है वाई साहब की आगर आप welding मार रहे हो और तो इतना आपको ध्यान देना है कि और यूसी ना आए रूट अंडरकर तो आना ही नहीं चाहिए यार यह सब तो बहुत छोटी छोटी प्रावलम है अगर इतने में भी यह सब चीजें आएगे तो फिर बहुत ही दिक्कत है और एक चीज़ होता है गैस पोर राइट गैस पोर क्या होता है यह इंडिविजू प्रेट दिया जाए गया रइट समझ रहे हैं तो उसमें फिर रिपियर दे दिया आता है और आपका जैसे की कुछ चीजें होती है जैसे आपको मैं बताना चाहूं एच डीडी क्या होता है भाई एच डीडी का फॉलफों क्या होता है हो हरिजंटल डैरेक्शनल डिलिंग ह होता है अब आपका आता है मेरे साब से बाकी कुछ बच नहीं रहा है कि देखेंगे अगर कुछ बचेगा तो अब बताएगा क्या बच गया है क्या नहीं बचा है राइट उसके एकॉर्डिंग हम देख लेंगे बात कर लिए राएगा इनकम्प्लीट पनेट्रेशन के चा तब आएगा रइट अगर लो करेंट्टेश्टी याप मार रहे हो इलक्तोड कहते ही जादा बड़ा एलक्तोड है跟我 बच बारती हो आप देखते हो कि is बहुत ही तरीके से मारना पड़ता है अब कह आता है कि एसान कि लाइप फूजियं आ क्य कि होता है भई कि रूट में अ आपका रूट अच्छे से फ्यूज नहीं होता है, तो रेट राटा, रूट फिजा रहा है, बात तो कही है थे इसके बारे में, खेर, चलो, हो सकता है कि आपको यी वीडियो बहुत पसंद आया होगा अगर आपको मेरा content अच्छा लग रहा है भाई तो मेरा वीडियो देखो मेरे वीडियो को like करो मेरे वीडियो को share करो धंग से share करो मैं आप लोगों के लिए बहुत ही important topic लेके आने वाला हूँ इस चीज की मैं guarantee दे सकता हूँ जार कि अगर आप मेरे वीडियो देखते रहे गए न तो मैं आपको एक बहतरीन quality engineer बना के छोड़ूँगा guaranteed guaranteed मतलब guaranteed आपको आने वाले time में वो हर एक चीजों की knowledge रहेगी जितना बहुत सारे लोगों को नहीं होती है भाई तो आपको मैं खुद भी सीख रहा हूँ मैं आपको सिखाने भी वाला हूँ और मेरे जो channel का नाम है वो है E for engineering capital E आप space दीजिए math वाला 4 लिखिए फिर से space दीजिए फिर engineering E N G I N E R I N G E for engineering पर जाएए सब्सक्राइब करिए वहाँ पर bell icon दिखेगा उसे आप press करिए all पर press करिए ताकि जितना भी मेरा वीडियो है वो आपको सामने से दिखे आप हमारे वीडियो को देखिए उसे knowledge लिजिए और आगे interview दीजिए और interview को crack करिए और ज्यादा salary पाईए ताकि जिए और जिए त्क्राइब को करिए